पके हुए आम से बिल्कुल अलग आज जो मिठाई मैं बनाऊँगी, ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप अगर बनाएँगे तो घर में सब हलवाई वाली मिठाई छोड़कर इसे खाएँगे। तो यहाँ मैंने एक आम ली है। आम आप कोई भी ले सकते हैं, बस ध्यान रखना वो थोड़ा मीठा हो, क्योंकि आम अगर खट्टा होगा तो ये ठीक से बनेगा नहीं और टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं होगा। तो इसका छिलका निकालने के बाद अभी मैं इसका लगभग आधा काट के इस मिक्सी के जार में डाल दूँगी। पूरा आम का यहाँ पे हमें पेस्ट बनानी नहीं है, बस ये आधे को मिक्सी में डाल देंगे और बाकी का जो आधा है इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट के अलग रख देंगे और इसे बाद में यूज़ करेंगे। तो अभी इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। यहाँ पे और कुछ भी डालना नहीं है अभी। और अब इस पैन में मैं करीबन आधी छोटी चम्मच जितना घी डालूँगी और पहले घी को मेल्ट कर लूँगी। और फिर इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी काजू और बादाम और किशमिश। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे आप कोई भी ले सकते हैं और इसका क्वांटिटी भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और चाहे तो आप इसमें थोड़ी बहुत मखाना भी ले सकते हैं। फिर आप उसे ड्राई फ्रूट्स के बाद थोड़ा सा घी में भून लेना। तो अभी बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे मैं कुछ देर चला लूँगी तो ये सारे चीज़ें हल्का सा भुन जाएगा। यहाँ इन सबको बहुत ज़्यादा फ्राई करना नहीं है। थोड़ी ही देर में जब किशमिश ऐसे थोड़ा फूल जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। और अभी ये पैन में जो बची हुई घी है ना, थोड़ी सी, इसी में ही मैं करीबन आधा कप जितना पोहा डाल दूँगी और इसे भी लो फ्लेम पर थोड़ी देर चला लूँगी। इसे पोहा भी हल्का सा भुन जाएगा और थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा। आप चाहे तो इसके साथ थोड़ा सा सेवई भी ले सकते हैं, लेकिन जो भी ले, ट्राई करना उसे ऐसे थोड़ा सा भून के ले। और अभी पोहे को भी बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है मतलब इसका कलर पूरा चेंज करना नहीं है। बस जैसे ही ये ऐसे हल्का हल्का सा कलर पकड़ने लगे तो इसे हम निकाल लेंगे और इस मिक्सी के जार में डाल देंगे। अभी इसे आप पीसना मत, थोड़ी देर इसे ऐसे ही छोड़ देना तो ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा, फिर इसे पीस के इसका पाउडर बना लेना। अगर आप इसमें मखाना लेते हैं तो पोहे के साथ अभी मखाने को भी दस सा पीस के ले सकते हैं। तो साथ में दो चार काजू और बादाम भी इसमें डाल दूँगी, जो मैंने फ्राई करके रखी थी। और ठंडा होने के बाद इसे भी पोहे के साथ पीस लूँगी। और अब इसी पैन में पहले मैं दो चम्मच जितना पानी डालूँगी और फिर इसमें मैं आधा लीटर जितना दूध डाल दूँगी। ये मैंने फुल क्रीम दूध ली है, आप यहाँ पे गाय का दूध भी ले सकते हैं। या फिर अगर आप टोन मिल्क लेते हैं तो दूध में उबाल आने के बाद दो चम्मच जितना मिल्क पाउडर इसमें डाल देना। लेकिन अगर आप गाय का दूध या फिर फुल क्रीम दूध लेते हैं तो मिल्क पाउडर की ज़रूरत नहीं होगी। इसका टेस्ट वैसे ही काफ़ी बढ़िया होता है। तो अभी मीडियम फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। तो दूध में जैसे ही उबाल आ जाए तो फ्लेम को लो कर देंगे और साइड में जो ये मलाई जम रहा है, इसे भी हर बार खरोच के दूध के साथ ही मिला देंगे। और अब इसमें मैं ये पोहे की जो पाउडर बनाई है, वो सारा डाल दूँगी और लो फ्लेम पर ही इसे धीरे धीरे दूध के साथ मिलाते जाएँगे। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे आप मिलाना, नहीं तो इसमें बहुत सारा लम्स बन जाएगा, जो बाद में ख़त्म करना मुश्किल हो जाएगा। और जैसे जैसे ये पकेगा तो ये दूध काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा। तो अभी कलची को रोकना नहीं है, इसे कंटिन्यू ऐसे ही हम चलाते रहेंगे और साइड की मलाई को दूध में मिलाते जाएँगे। इसे दूध नीचे से जलेगा नहीं, पोहा बहुत जल्दी से कुक हो जाएगा। तो इसे बनाने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा।
बस कलची को रोकना मत। तो इसी बीच मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। मैं ये करीबन एक चौथाई कप जितना चीनी ली है। आप चीनी का क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये डिपेंड करेगा जो आम आपने ली है, वो कितना मीठा है उसके ऊपर। अगर आम बहुत ज़्यादा मीठा हो तो चीनी आप यहाँ पे इससे कम भी डाल सकते हैं। चावल का खीर तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन पोहे की ये मिठाई को आप एक बार बना कर देखना। ये उससे कम टाइम में भी बनेगा और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा होगा। तो जब तक ये दूध पक रहा है, इसी बीच मैं ये सारे ड्राई फ्रूट्स को भी मिक्सी में डाल के दरदरा सा पीस लूँगी। यहाँ पे इसे पीस के बिल्कुल पाउडर बनाना नहीं है, क्योंकि पोहे के साथ मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स पाउडर बना के ली है। तो अभी ये थोड़ा दरदरा सा ही रहेगा। और देखिए, दूध भी अभी काफ़ी थिक बन चुका है। तो अब मैं इसमें ये सारे पिसी हुई ड्राई फ्रूट्स को भी डाल दूँगी। और लो फ्लेम पर ही इसे मैं दूध के साथ अच्छे से मिला लूँगी और थोड़ी देर इसे और चला लूँगी ताकि ये थोड़ा और थिक बन जाए। तो इसके साथ में डाल दूँगी एक चुटकी नमक, इससे इसका मिठास काफ़ी ज़्यादा बैलेंस होगा। और डालूँगी आधी छोटी चम्मच जितना इलायची पाउडर। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा मैंगो एसेंस भी डाल सकते हैं। तो देखिए, थोड़ी ही देर में ये अभी काफ़ी गाढ़ा बन चुका है। तो अभी क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे थोड़ी देर ऐसे ही चलाते हुए थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। इससे ये थोड़ा सा और थिक बन जाएगा। अगर आप इस मिठाई को सेट करके बर्फ़ी के शेप में काटना चाहते हैं तो अभी इसे आप और थोड़ा सा थिक होने तक पका लेना। मैं आज इसे रबड़ी या फिर खीर की तरह बनाऊँगी तो ये कंसिस्टेंसी उसके लिए बिल्कुल ठीक है। तो देखिए, ये अभी काफ़ी थिक बन चुका है और थोड़ा ठंडा भी हो चुका है। तो अभी इसमें मैं ये सारे आम के पल्प डाल दूँगी, जो मैंने पीस के रखी थी। और साथ में आधा आम जो मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखी थी, वो भी डाल दूँगी। और इसे अभी बस अच्छे से मिला लूँगी। अभी फ्लेम यहाँ पे ऑन करना नहीं है। और दूध पूरा गर्म रहते भी आम को आप इसमें मत डालना, फिर दूध फट सकता है। ऐसे थोड़ा ठंडा होने के बाद डालेंगे तो ये फटेगा भी नहीं और टेस्ट भी बहुत बढ़िया होगा, क्योंकि आम को यहाँ पे पकाना नहीं है। आम मिलते ही ये अभी थोड़ा पतला बनेगा, लेकिन इसे आप अगर थोड़ी देर फ्रिज में रख देंगे तो ये पहले जैसे ही कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, जैसे ये आम डालने के पहले था। तो अभी इसे मैं निकाल लूँगी और थोड़ी देर इसे ठंडा कर लूँगी। तो दोस्तों, चाहे तो आप इसे बर्फ़ी के शेप में बनाएँ या फिर ऐसे खीर की तरह, दोनों ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो बताना ज़रूर आम की ये बिल्कुल अलग तरह की मिठाई आपको कैसी लगी। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।